दोस्तों, जिन विद्यार्थियों ने haryana Polytechnic Diploma के टेंथ बेस पे फॉर्म फिल किए थे, उन सभी के लिए फर्स्ट counseling की स्टार्टिंग डेट आ चुकी है और ओपन हो चुकी है वेबसाइट। तो Haryana state technical education society को ओपन कर लें, यानी गूगल में टाइप करें tech admissions H R Y dot gov dot in. Type करने के बाद उसको सर्च करें। सर्च करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस निकल करके आएगा। यहाँ पे आपको बॉटम फेज में जाना है और बॉटम फेज में आपको मिलेगा लॉगिन। लॉगिन पे जैसे आप क्लिक करेंगे नेक्स्ट इंटरफेस सामने आएगा, कोर्स का सिलेक्शन आएगा। सिलेक्शन करना है आपको डिप्लोमा इंजीनियरिंग। इसके बाद जाना है आपको रजिस्ट्रेशन आईडी। सिक्योरिटी रीजन से मैं शो नहीं कर पाऊंगा, पासवर्ड भी आपको सिक्योरिटी रीजन से शो नहीं करने पाऊंगा। तो यहाँ पे मैं फिल कर लेता हूँ रजिस्ट्रेशन आईडी। तो रजिस्ट्रेशन आईडी फिल करने के लिए यहाँ पे आपको इस प्रकार से टाइप करना है, अपना चेक कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड क्लिक कर लिया है, एंटर कर लिया है। इसके बाद कोड को एंटर कर ले जो इमेज में शो कर रहा है, और यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने निकल करके आएगा। यहाँ पे आपकी फ़ोटो होगी, इस प्रकार से welcome लिखा मिलेगा। इंस्ट्रक्शंस को केयरफुली रीड कर लें तो ये सभी डिटेल्स आपके सामने आएंगी। इसके बाद जाना है फिल एंड मॉडिफाई चॉइसेस। उससे पहले आप अपनी एलिजिबिलिटी भी चेक कर सकते हैं कि आप कौन-कौन सी चॉइसेस के लिए एलिजिबल हैं। तो एलिजिबल चॉइसेस पे क्लिक करें और क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपना रोल नंबर का सिलेक्शन कर सकते हैं इस प्रकार से। और इंस्टीट्यूट टाइप, कौन से टाइप के इंस्टीट्यूट में आप एडमिशन लेना चाहते हैं, क्या केवल गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में आप एडमिशन लेना चाहते हैं या फिर आप लोग उसमें कोई दूसरी चॉइस को फिल करना चाहते हैं, यानी एडिड का या सेल्फ फाइनेंस्ड का। तो इस प्रकार से आप इसको क्लिक करते कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं जाने वाला हूँ फिल एंड मॉडिफाई चॉइसेस पे। फिल एंड मॉडिफाई चॉइसेस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक नया इंटरफेस निकल करके आपके सामने आएगा जो कि कुछ इस प्रकार का रहेगा। यहाँ पे मैं केवल गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट क्लिक करने वाला हूँ, आप एडिट भी कर सकते हैं, सेल्फ फाइनेंस्ड भी। गवर्नमेंट पे क्लिक करने के बाद अपने रोल नंबर पे क्लिक करें। क्लिक किया तो यहाँ पे एक इस प्रकार का इंटरफेस सामने आया। तो गवर्नमेंट के लिए आप डिस्प्ले चॉइसेस करें तो डिस्प्ले इस प्रकार से कुछ आ चुकी हैं। यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट का भी सिलेक्शन करना है तो डिस्ट्रिक्ट के सिलेक्शन पे क्लिक करें तो यहाँ से कोई भी डिस्ट्रिक्ट का आप चयन कर सकते हैं जहाँ पे एडमिशन लेना चाहते हैं। जैसे मैंने महेंद्रगढ़ पे क्लिक किया तो महेंद्रगढ़ में जो भी पॉलिटेक्निक है वो आपके सामने रहेगा। यहाँ पे देखिए महेंद्रगढ़ में नारनौल यहाँ पे तहसील है तो इसमें B K N government polytechnic है। तो जो भी आप ब्रांच इसमें फिल करना चाहते हैं वो ब्रांचेज यहाँ पे आप अपनी फिल कर सकते हैं। तो यहाँ फिल करने के लिए सबसे पहले ये सीट भी आप देख लीजिए, यहाँ पे जीरो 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 शो कर रहा है, तो ये जीरो वाली ना भर के आप किसी दूसरे इंस्टीट्यूट को भी फिल कर सकते हैं। तो ये जो कैंडिडेट है ये आउटसाइड है, इसलिए यहाँ पे जीरो जीरो शो कर रहा है। तो बी के एन के लिए यहाँ पे इस प्रकार ऐड सिंगल पे प्लस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आपका सिलेक्शन हो जाएगा और सिलेक्शन होने के बाद वो शो करेगा नीचे बॉटम फेज में चॉइसेस फील्ड। इनको आप ऊपर नीचे भी कर सकते हैं, मूव अप एंड डाउन, जब एक से ज़्यादा चॉइसेस फिल हो जाएंगी। तो इस प्रकार से आपको चॉइस फिल करनी है। चॉइस फिल करने के बाद इनको सेव करना है, सेव चॉइसेस। जैसे आप सेव चॉइसेस कर देंगे इसके बाद आप इसको सेव एंड एग्जिट पे जाएं बॉटम फेज में।
सेव एंड एग्जिट जैसे ही आपका क्लिक होगा तो इसके बाद चॉइसेस को लॉक कर दें। तो लॉक करने के लिए display locked and filled choices, तो इस प्रकार से आपको क्लिक करना है। रोल नंबर का फिर से सिलेक्शन करना है। सिलेक्शन करने के बाद लॉक चॉइसेस पे क्लिक करना है और ओके पे प्रेस कर देना है। इस प्रकार चॉइसेस आपकी लॉक हो चुकी हैं। इसके बाद आप इसको लॉग आउट कर दें। तो ये दोस्तों प्रोसीजर था फुल कि किस प्रकार से आप अपना जो चॉइस है काउंसलिंग की वो फिल कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।